Hello students, welcome to this class. Today we are going to talk about thesaurus. जैसा कि आ, कुछ स्टूडेंट्स ने कहा था कि ये thesaurus जो टॉपिक है इसके ऊपर एक लेक्चर बनाने के लिए कहा गया था, तो आज हम इसी thesaurus के बारे में डिस्कस करेंगे कि ये क्या होता है। Thesaurus is a book that contains list of words and phrases with similar meanings. ये एक समानार्थी शब्दों और वाक्यांशों का कोश होता है या पर्याय कोश, पर्याय शब्द कोश इसे कहते हैं। Thesaurus समांतर कोश शब्द के ही समान संदर्भ पुस्तक को कहा जाता है। तो समांतर कोश तो हमने देखा कि शब्द कोश के ही समान या जैसे वो डिक्शनरी के समान ही इसे रेफरेंस बुक के तौर पर माना जाता है, जिसमें शब्दों के अर्थ व उच्चारण की बजाय उसके समानार्थक सिनोनिम तथा विलोम एंटोनिम शब्दों व उनके प्रयोग पर जोर दिया जाता है। शब्दकोश की भांति समानांतर कोश में शब्दों को परिभाषित नहीं किया जाता, बल्कि समान शब्दों में भेद स्पष्ट कर सटीक शब्द के चुनाव को आसान बनाया जाना इसका लक्ष्य होता है। अतः समानांतर कोश को शब्द सूची नहीं समझा जाना चाहिए। अर्थात कि ये जो thesaurus है इसे हम डिक्शनरी नहीं मानेंगे, लेकिन ये एक ऐसा कोश होता है शब्दों का जिसमें जो शब्द दिए गए होते हैं वो ए से लेके जेड तक सीक्वेंस में दिए गए होते हैं और उनके समानांतर जो शब्द है, जो समान अर्थ वाले शब्द है, सिनोनिम जो है उनके, उनको ही उसमें दिया जाता है या विलोम शब्द उसमें दिए जाते हैं। ऐसे शब्द जिनके अर्थ समान हो, पर्यायवाची, अंग्रेजी में इसे सिनोनिम कहते हैं, शब्द कहलाते हैं। पानी के पर्यायवाची शब्द है यहाँ पर देखिए, जल, नीर, अम्बु, तोय आदि। सूर्य के पर्यायवाची शब्द भी यहाँ पर दिए गए हैं, दिनकर, दिवाकर, भानु, भास्कर, आक, आदित्य। इस तरह से आप इन सबको यहाँ पर स्टडी कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं। तो इसी तरह से हर शब्द के पर्यायवाची जिस बुक में दिए जाते हैं उसे सीक्वेंस में और सिस्टमेटिकली दिए जाते हैं, तो वह उसी उस भाषा की thesaurus कहलाता है। What is thesaurus? A thesaurus is a book about words. Like a dictionary, the entry words are listed in alphabetical order. देखिए अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में जैसे डिक्शनरी में वर्ड्स दिए गए होते हैं वैसे ही इसमें भी इसी ऑर्डर में दिए जाते वर्ड्स को रखा जाता है। However, instead of giving the meanings of those words, देखिए उनके अर्थ देने के बजाय the Thesaurus list synonyms for each entry words. Meaning के बजाय इसमें उसके सिनोनिम को दिया जाता है या एंटर किया जाता है। Here is a simple example of thesaurus entry for the noun dog. Dog को देखिए, यहाँ पर आप इनको देख सकते हैं कि कितने वर्ड से हाउंड है, canine, mongrel, tyke, witch, pup, puppy, whelp, doggy, mutt. तो ये इसके सिनोनिम सिनोनिम वर्ड्स हैं। When you don't know the exact word you you that want, you look in a thesaurus. तो इसमें हम thesaurus में जा सकते हैं जब हमें कोई एग्जैक्ट सेम वर्ड नहीं मिलता है। Synonyms, words that have the same meaning. देखिए सिनोनिम को और भी अच्छे से समझ लीजिए। आप वैसे जानते भी हैं सभी कि सिनोनिम क्या होता है, लेकिन यहाँ पर हम फिर से देखिए एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पिक्चर को आप देख सकते हैं कि जैसे किड्स है, किड्स को हम चिल्ड्रन भी बोलते हैं, चिल्ड्रन को किड्स भी बोलते हैं, तो ये समान अर्थ वाले शब्द हैं। प्रेजेंट, यहाँ पर प्रेजेंट है, देखिए उपहार है, प्रेजेंट को हम गिफ्ट भी बोलते हैं, ये भी समानार्थक शब्द है। इस तरह से समानार्थी शब्दों को thesaurus में दिया दिया जाता है। Using a thesaurus, thesaurus list words in alphabetical order. At the top of the page are guide words. These words help you know what words are on a particular page. जैसे डिक्शनरी में टॉप में वर्ड दिए गए होते हैं, वैसे ही thesaurus में भी वर्ड्स दिए होते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि किस अक्षर वाले शब्द किसी पेज, पर्टिकुलर पेज में दिए गए हैं। To find a synonym, start by looking for the word you want to replace. तो हमने अगर सिनोनिम को देखना है तो हमने वर्ड्स के अकॉर्डिंग उसका सीक्वेंस क्या है, उसके अल्फ़ाबेटिक्स क्या है स्टार्टिंग के, उसके अकॉर्डिंग हम इसमें देखकर देख सकते हैं। और एक को छोड़कर दूसरे को देखना चाहते हैं तो हम पेजेस को मूव कर सकते हैं। It starts with A and ends with Z. तो ए से शुरू होते हैं शब्द इसमें और जेड तक ख़त्म हो जाते हैं। सिनोनिम यहाँ पर देखिए दिए गए हैं, ब्यूटीफुल के कितने सारे यहाँ पर वर्ड्स दिए गए हैं कि ब्यूटीफुल को और कौन-कौन से शब्दों से यूज़ किया जाता है। तो ब्यूटीफुल के लिए ग्रेसफुल है, क्यूट है, एलिगेंट है, decent, stunning, appealing, marvellous, good looking, fine, nice looking, dazzling, attractive, delicate, charming, admirable, lovely. तो ये सभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ब्यूटीफुल को कितने शब्दों के साथ, समान अर्थ वाले शब्दों के साथ यहाँ पर दिया गया है। एक्सीलेंट है, एक्सीलेंट के लिए देखिए admirable, awesome, brilliant, cool, exceptional, fantastic, first class, first rate, great, magnificent, marvellous, out of this world, outstanding. तो ये सारे शब्द जो है ये एक्सीलेंट के लिए यूज़ किए जाते हैं।
So that's all about this topic. उम्मीद है कि आपको thesaurus के बारे में जानकारी पूरी मिल गई होगी। तो अगले टॉपिक में अगर आपको कोई और भी डाउट्स है किसी टॉपिक के रिगार्डिंग तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं उसके वीडियो बना के आपको भेजूँगा। Thank you.